नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार UNIQUE ONLINE GURU में। जैसा कि अभी आज ही अपडेट आई है कि आप लोगों का जो एग्जामिनेशन फॉर्म है July 2022 के लिए वो फिल हो रहा है, ठीक है। तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, कोई दिक्कत हो तो आप हमें कॉल कर सकते हो। बाकायदा मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ आज इसी पे। Last date of submission application for form जो है 25 जून 2022 तक स्टार्ट हो रहा है, ध्यान रखना इस चीज़ को। बात समझ में आई? 8 जून से 25 जून तक आपका फॉर्म फिल होगा। और हाँ, इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपका जो है वो रजिस्ट्रेशन कार्ड कैसे डाउनलोड करोगे आप, या अपना रजिस्ट्रेशन आप कैसे देख सकते हो, या आपका एग्जामिनेशन का साइकिल क्या है। ये तीनों चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। एग्जामिनेशन की डेट दिखा देता हूँ आपको, आर फाइव आर सिक्स क्या है ये मैं बता देता हूँ। कंप्लीट इंफॉर्मेशन इस वीडियो में आपको मिलने वाली है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक बार देख लीजिए, यह है आपका टाइम टेबल, जो कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा थोड़ा सा कि 22 अगस्त आफ्टरनून में आपका एम वन आर फाइव तेईस चौबीस पच्चीस, ठीक है, एम ये आर फाइव बेसिस पे होगा। यहाँ पे आप देख लो आर फाइव जो कि पुराना है उस पे होगा, ठीक है। और उसी टाइम पे ये आपका आर सिक्स बेस पे, इस पे आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग आर फाइव को भूल जाइए, जितने लोगों भी हो सबको मैं बता दूं कि आर सिक्स बेस पे ही एग्ज़ाम आपका होने वाला है, कहीं नहीं जाना है आपको। और हाँ, प्रैक्टिकल की भी डेट आ गई है 30 July 2022 से 10 अगस्त 2022 तक आर फाइव होगा आपका, ठीक है। उसी के बीच में आर सिक्स का भी आपका 30 और लेके 10 अगस्त तक एग्जाम होने वाला है। तो आपका जो एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम है आर सिक्स का वो अप्लाई हो चुका है। आपको इसी बेस पे काम करना होगा, आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं कि इसका रजिस्ट्रेशन कार्ड कैसे डाउनलोड करते हैं। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, click here to print registration ID card. जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपको एक ऑप्शन दिखेगा सेलेक्ट कोर्स का। जब select course view ID card करोगे तो आपका रजिस्ट्रेशन कार्ड आपके सामने ओपन हो जाएगा। देखो यहाँ पे एक रजिस्ट्रेशन कार्ड आपका ओपन हो गया। अब इस रजिस्ट्रेशन कार्ड को आप अपना प्रिंट कर सकते हो बिना किसी समस्या के, बिना किसी प्रॉब्लम के, ठीक है दोस्तों।
ये इंफॉर्मेशन मैं आपको इसलिए दे रहा हूं ताकि आपको किसी के ऊपर डिपेंड ना रहना पड़े। और आपको अपनी अगर डिटेल देखनी है रजिस्ट्रेशन फॉर्म की तो आप यहां से देख सकते हो अपना डिटेल्स का फॉर्म कि आपको कैसे क्या-क्या करना है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, ये रही आपकी कंप्लीट इंफॉर्मेशन। और हाँ, अगर आपको प्रीवियस इंफॉर्मेशन चाहिए कि ये काम कैसे हुआ वो, और जो है ये रूल कैसे अप्लाई हुआ, तो एक प्रीवियस वीडियो मैंने लाइव क्लास लिया था कि उसमें बताया था कि आर फाइव जो आर सिक्स में जो मामला पोर्ट हुआ है उसका मामला कैसे है, क्या है, उसके रूल्स क्या है, रेगुलेशंस क्या हैं, जो 11 अप्रैल को आपका अपडेट हुआ है नया, उसका डिटेल्स क्या है, सारी इन्फॉर्मेशंस मैं आपको दे चुका हूँ। उस प्रीवियस वीडियो को एक बार आप जरूर देखिएगा दोस्तों, ठीक है। उससे पहले मैं एक चीज़ और आपको बता देता हूँ कि आप लोगों का जो क्लास है, आप लोगों की जो डिटेल्स है, वो एक अपने नए चैनल O level वाला करके डिटेल्स पे आपको पूरी मिल जाएगी। इस पे फ्री वीडियोस पड़े हुए हैं। अगर आप चाहते हैं कि जुलाई में एग्ज़ाम देना तो आपको फ्री वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है दोस्तों। बाकी किसी भी प्रकार की समस्या होने पर आपको कुछ नहीं करना है, यूनिक ग्रुप ऐप डाउनलोड कर लेना है या फिर नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में कांटेक्ट कर लेना है, तो वहाँ से आपको हर एक क्लास, हर एक आपको क्रैश कोर्स की पूरी डिटेल्स, नोट्स, पीडीएफ सब कुछ मिल जाएगा दोस्तों। चलिए, तो आज की क्लास हम लोग यहीं तक, आज की वीडियो हमारी यहीं तक। फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में आपको अपडेट करेंगे कि कैसे क्या-क्या अपडेट हुई हैं चीज़ें, क्या-क्या बदलाव हुआ है और क्या-क्या हम लोगों को ध्यान रखना होगा, कैसे हम लोगों का एग्ज़ाम होने वाला है दोस्तों। चलिए, तो आज की वीडियो हम लोग यहीं पर, फिर मिलेंगे हम लोग। सभी लोगों को बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।